सिंपल और टेस्टी रेसिपीज़ के लिए बने रहें मेरे चैनल Aflatoon Zaika पर। सिर्फ जायका नहीं, जज्बात भी।
Welcome friends, आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ Vegetable Soup की रेसिपी। सर्दियों में अगर गरम गरम Vegetable Soup मिल जाए तो मज़ा ही आ जाता है। विटामिन्स और मिनरल्स से भरपूर Vegetable Soup बच्चों को भी बहुत पसंद आता है।
तो चलिए बिस्मिल्लाह करते हैं। सब्जियां मैंने ली है, यहाँ पे बीन्स है, फूल गोभी है, बंद गोभी है, गाजर है, थोड़ी सी कैप्सिकम है, कॉर्न है और मटर मैंने लिया है। सब्ज़ी आप अपने पसंद की ले सकते हैं, जो पसंद हो उसे ऐड भी कर सकते हैं। जैसे ब्रोकली वगैरह अगर पसंद करते हैं तो उसे ले सकते हैं और जो ना पसंद हो उसे
स्किप कर दें।
और मैंने अदरक, लहसुन और हरी मिर्च को फाइन चॉप करके ले लिया है। थोड़ी हरी प्याज ली है। सबको बिल्कुल फाइन चॉप करना है। अब एक पैन में हम ऑयल ऐड करेंगे और थोड़ा सा बटर मिक्स कर लेंगे।
सारी सब्जियां हम थोड़ी-थोड़ी लेते हैं तो काफ़ी सब्जियां हो जाती हैं।
उसमें एक तेज़पत्ता ऐड कर देंगे, इससे फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है सूप में। बाद में हम फिर इसे हटा लेंगे।
जब तेज़पत्ते से अच्छी सी खुशबू आने लगे तो उसमें हम ऐड कर देंगे हम चॉप किया हुआ लहसुन, अदरक, सबको सौटे कर लेंगे। अच्छी सी खुशबू आएगी इसमें अदरक और लहसुन की। अब हम इसमें हरी मिर्च ऐड कर देंगे और एक फाइन चॉप प्याज ऐड करेंगे। इसे भी सौटे करेंगे और जब ट्रांसलूसेंट हो जाए तो इसमें हम सब्जियां ऐड कर लेंगे। एक एक करके सारी सब्जियां हम ऐड कर लेंगे। सब्जियों को बस फाइन चॉप करना है, बहुत अच्छी बारीक जितनी कटेगी उतना अच्छा टेस्ट आता है इसमें और जल्दी गल भी जाती हैं सब्जियां और इसका क्रंच भी बना रहता है क्योंकि हमें ज़्यादा इसे पकाना नहीं होता है, बस हल्का सा फ्राई करेंगे हम। नमक ऐड कर लीजिए। सारी सब्जियां मैंने इस टाइम पे ऐड कर दी हैं, सिर्फ मटर और कॉर्न बाद में ऐड करेंगे हम। जब हल्का फ्राई हो जाए सारी सब्जियां तब फिर इसमें हम मटर और कॉर्न भी ऐड कर देंगे। बस अब जब सारी सब्जियां फ्राई हो जाए हल्की तो इसमें हम पानी ऐड कर लेंगे। इतना ही आसान है ये बनाना, बस एक मेहनत का काम इसमें है और वो है चॉपिंग। तो इस तरह से अगर हम चाहें तो सब्जियों को काट कर रख सकते हैं फ्रिज में एक दो दिन के लिए। जब बनाना हो तो पानी डालें, बॉईल करें और सूप आपका रेडी है।
तो अगर सब्जियां आपकी कटी हुई हैं तो you are sorted.
जब बॉयल आ जाएगा पानी में तब हम इसे कवर करके कुक करेंगे दस मिनट के लिए, ताकि सब्जियों का फ्लेवर और उसके सारे फ़ायदे सूप में आ जाएं। जब ये हो जाए तो फिर हम तेज़पत्ता हटा लेंगे ऊपर से। अब अगर चाहें तो इसे एज it is P सकते हैं, मगर अगर आपको रेस्टोरेंट स्टाइल बिल्कुल गाढ़ा सा सूप चाहिए तो उसमें इस तरह से हम कॉर्नफ्लोर की स्लरी ऐड करेंगे। कॉर्नफ्लोर को एक टेबलस्पून कॉर्नफ्लोर को मिक्स करेंगे पानी में और हाई फ्लेम पर थोड़ा-थोड़ा करके ऐड करना है और इसे कंटिन्यूस चलाते रहना है। अब थोड़ी सी काली मिर्च ऐड कर देंगे, फ्लेवर बहुत इन्हेंस हो जाता है इससे।
थोड़ा सा बस लुक के लिए आप एक टीस्पून सोया सॉस ऐड कर लें, कम्प्लीटली ऑप्शनल है, अगर आप नहीं चाहें तो ना ऐड करें। अब हरी प्याज जो हमने काट के रखी थी वो डाल देंगे और हरी धनिया से गार्निश कर देंगे इसे। बहुत ही हेल्दी और बहुत ही टेस्टी सूप आपका रेडी है। फ्लेम ऑफ कर दें और सबसे इम्पॉर्टेंट स्टेप, फ्लेम ऑफ करने के बाद एक नींबू का रस इसमें निचोड़ लें।
Vegetable Soup में जब नींबू का टैंगीनेस आता है ना तो बहुत टेस्टी लगता है, आप इसे ज़रूर डालें। अब हम सूप को गरम-गरम सर्व कर लेंगे। बहुत ही टेस्टी, बहुत ही डिलीशियस होता है और बच्चों को खासकर ये बहुत पसंद आता है क्योंकि इसमें चाइनीज़ फ्लेवर्स होते हैं। अब आप ऊपर से काली मिर्च स्प्रिंकल कर लें, थोड़ा सा बटर ऐड कर लें और इन्जॉय करें इसे। होप आपको ये हेल्दी रेसिपी पसंद आई होगी और आप ट्राई ज़रूर करेंगे।
आप Vegetable Soup को ट्राई ज़रूर करें और कमेंट करके मुझे ज़रूर बताएं कि कैसी बनी है। आपके कमेंट्स का मुझे इंतज़ार रहता है। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इंशाअल्लाह। अपना ख्याल रखें। Thanx for Watching.